नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। Ravan संहिता में लिखे बरगद की जटा के बारे में संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। यह जानकारी ध्यान से देखना। Ravan संहिता एक ऐसा प्राचीन ग्रंथ है जिसमें हमारे जीवन को सुखमय बनाने का अनेक साधन एवं अनेक प्रयोग बताए हैं। आप में से अधिकतर लोग हमें कमेंट करके पूछे थे कि गुरुजी आप वीडियो बनाइए, बरगद की जड़ लाने से क्या व्यक्ति धनवान बनते हैं, क्योंकि अधिकतर लोगों को Ravan संहिता के बारे में जानकारी था। तो Ravan संहिता के आधार पर आज मैं आप लोगों को जो बरगद की जटें हैं इसे कब लाना चाहिए, कैसे लाना चाहिए, इसके लाने की विधि क्या है, इसे लाने से घर में कौन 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 से प्रकार की हमें सिद्धि प्राप्ति होती, क्या हमारे घर में तेजी से धन आता है, कैसा आता है, कब लाएं, कैसे लाएं, सारे जानकारी इस वीडियो में विस्तार से बताऊंगा। मैं जो जानकारी बताऊंगा Ravan संहिता के आधार पर जानकारी बताऊंगा। रावण बहुत बड़ा प्रखंड विद्वान था, इसलिए रावण ने अपनी किताब Ravan संहिता में गरीबी को मिटाने के लिए, धन प्राप्ति करने के लिए अनेक साधन बताए हैं। कुछ जानकारी Ravan संहिता के आधार पर बताऊंगा, कुछ जानकारी धर्मशास्त्रों के आधार पर बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना। देखिए, कोई भी जो जानकारी होती व्यर्थ नहीं होती, अभी नहीं तो बाद में चल करके वह जानकारी काम आती है। हो सकता है आप गरीबी से जूझ रहे हैं और इस वीडियो से आपकी गरीबी मिट जाए। prachin gyan चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करें, क्योंकि मित्रों हम अपने चैनल में कमाए गए पैसे को गरीब एवं असहाय लोगों की सेवा में समर्पित करते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिए। सर्वप्रथम जानते हैं कि बरगद की जो जटें हैं इसे कब लाना चाहिए। जब आपको कोई मार्ग ना सूझे, पैसा आने के सभी मार्ग आपके घर में बंद हो चुके हैं, आपको कोई समझ में नहीं आ रहे, आपकी किस्मत साथ नहीं दे रहे, भाग्य साथ नहीं दे रहे, तो ये उपाय जरूर करना चाहिए। पितृ पक्ष को छोड़ करके आप किसी भी समय में बरगद की जटें ला सकते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। तो देखिए, पेड़ पौधे के बारे में आप बताइए गुरुजी, पेड़ पौधे क्या होते हैं? तो पेड़ पौधों में देवी देवताओं के वास होते हैं, उनके स्वरूप बसते हैं। जैसे कि जो बरगद के वृक्ष हैं, इससे भगवान शंकर तथा माता पार्वती के स्वरूप कहे गए हैं। ऐसा माना जाता है बरगद के वृक्ष पर पितरों का भी स्थान होता है। इसकी इसकी जटें कब लाना चाहिए ये बताइए। तो बरगद की जटें रवि पुष्य नक्षत्र में, गुरु पुष्य नक्षत्र में, होली, दीपावली, शुक्रवार के दिन, रविवार को छोड़ करके किसी भी दिन ला सकते हैं, शुभ दिन। कैसे लाएं? खुला कपड़े में या फिर लपेट करके लाएं। तो इसे सफेद वस्त्र में लपेट करके इसके जटे को लाना होता है, खुला नहीं लाना होता है। और कोई इसे लाते समय आपको ना देखे, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। दिन में लाना या रात में लाना या सुबह के समय लाना है, तो हो सके तो आप जो सूर्योदय से पहले इसे ले आइए। सूर्योदय के बाद लाते हैं तो औषधि कभी भी अपना प्रभाव नहीं दिखाते। और हाँ, लाने से एक दिन पहले आपको बरगद की जटे को, बरगद के पेड़ को निमंत्रण दे करके आ जाना है। कैसे निमंत्रण देना है, क्या बोलना है, तो आपको अपनी समस्या बोलना है कि हे महाराज, मैं इस समस्या के लिए आपको लेने के लिए आया हूँ। समस्या में जैसे कि आपको गरीबी बोल देना है कि गरीबी मिटाने के लिए, या कोई शत्रु नाश करना है तो शत्रु नाश बोल सकते हैं। क्या प्रार्थना करना है, तो आपको बरगद को प्रार्थना करना है कि हे महाराज, हम आपके जो है बरगद, आपके जो जटे हैं उसे थोड़ी सी कुछ कुछ हिस्से में ले जाना चाहते हैं, कृपया आप हमें अनुमति प्रदान करें, धन प्राप्ति के लिए हम काफी तकलीफ है। आप अपने समस्या बोल देना और ला सकते हैं। ला करके कहाँ रखना है, तो साफ स्थान पे रखना है। जैसे आपको धरती में नहीं रखना है, टेबल में या फिर कुर्सी में आप जो है रख सकते हैं। कैसे पूजा करें तो कुमकुम, अक्षत, रोली, इससे आप जो है बरगद की जटे को सर्वप्रथम गंगा जल से, सादे पानी से स्नान कराना है, गंगा जल से स्नान कराना है, फिर कुमकुम, अक्षत, रोली ये आपको चढ़ाना है, इस पर आपको छींटे मारना है। लेकिन हाँ, आपको इनके सामने में धूप का दीपक जो है धूप अवश्य जलाना है और इसे घी का दीपक जरूर इसके सामने में जलाना है। पूजा के बाद फिर आपको इसे क्या करना है तो पूजा के बाद इसे चांदी की डिब्बी में या फिर तांबे की डिब्बी में पांच कौड़ी के साथ में बरगद की जटे को रख देना है। कितने दिन में बनेंगे धनवान तो देखिए ये आपके कर्म के ऊपर निर्भर करते हैं, भाग्य के ऊपर निर्भर करते हैं कि आपने पूर्व समय में कितने दान दिए, क्या क्या कर्म किए। अगर आपके कर्म अच्छे रहे तो सात दिनों में इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। क्या धन की वर्षा होगी तो धन की वर्षा नहीं होगी, बल्कि धन आएंगे, मार्ग बना करके धन आएंगे, हर मार्ग से धन आएंगे, धन प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे। शत्रु नाश के लिए अगर आप करना चाहते हैं तो इसके जटे को शत्रु के घर में फेंक देना, शत्रु का नाश होते हैं। कब तक रखे, फिर इसका क्या करें तो इसे सात वर्ष तक रखा जाता है। इसके बाद जो है इसे आप जो है जल में विसर्जित कर सकते हैं, गंगा जल में जा करके जो गंगा नदी उसमें बहा सकते हैं, पवित्र नदी में बहा सकते हैं। किसी को बताए या ना बताएं इसके बारे में, जब यह बरगद की जटे लाते हैं तो इसके बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए। जब आप इसे जितना ज्यादा गुप्त रखते हैं उतना ज्यादा इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। फेंके या विसर्जित करें तो आपको इसे जल में प्रवाह करना है, फेंकना नहीं है, आपको इसे विसर्जित करना है। फिर पुनः कैसे लाएं, हमारे वीडियो में बताए पद्धति से ला सकते हैं। तो आशा करता हूं कि बरगद के बारे में जो संपूर्ण जानकारी बताया हूं, ये जानकारी आपके जीवन में कल्याणकारी साबित एवं मंगलमय साबित जरूर होंगे। बरगद की जटे को ला करके बहुत से लोग धनवान बन चुके हैं, लेकिन आपको जो है मेहनत जरूर करना है। मेहनत करने के बाद सफल नहीं हो रहे हैं या फिर पैसे आने के सभी मार्ग बंद हो चुके हैं तो ये उपाय जरूर करना, काफी प्रभावी उपाय Ravan संहिता के उपाय हैं। तो ये थे छोटी सी जानकारी। दर्शकों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने से दोस्तों यारों में शेयर करना न भूलना। धन्यवाद, नमस्कार।